दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी दबा दीजिए ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको टाइम पे सबसे पहले मिले। दोस्तों, option trading एक ऐसा टूल है जो आज हर कोई करना चाहता है, एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें हर कोई पैसा बनाना चाहता है। पर क्या ऑप्शंस की बारीकी आप जानते हैं? क्या ऑप्शंस को अच्छे से आपने समझा है? क्या ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ा है? क्या आप जानते हैं कि ऑप्शंस का भाव क्यों ऊपर नीचे होता है? दोस्तों, इस वीडियो में मैं इन सभी डिटेल टॉपिक पे शायद ना चर्चा करूं, बट आपको ये बताने की कोशिश जरूर करूंगा कि आपको क्या करना चाहिए। ये वीडियो आपकी ये हेल्प करेगा कि आपको Option writing करनी है, Option buying करनी है, क्योंकि अभी तक तो आप यही कंफ्यूज हैं कि आपको Option buying सीखनी चाहिए कि Option writing सीखनी चाहिए। हर तरफ हल्ला रहता है, हर तरफ शोर रहता है कि Option writing करनी चाहिए, be option writer. Option writer बड़ा भारी भरकम वर्ड दिखाई देता है। Option Writer, राइटर का मतलब है क्या? राइटर कुछ नहीं है दोस्तों, राइटिंग का मतलब है सेलिंग। जो ऑप्शंस को बेच के काम करता है उसको Option writing कहते हैं। बहुत ही सिंपल सी भाषा है। अब सवाल खड़ा होता है कि मुझे Option writing करनी है या Option buying करनी है। ये मैं आप पे छोड़ता हूं कि जब आप वीडियो पूरा देख लेंगे तो प्रॉमिस करता हूं कि आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में लिख के बताएंगे कि आपको Option writing करनी है कि Option buying करनी है। दोस्तों, जैसे आप मुझे कमेंट करते हैं कि सर आप बड़े मोटिवेटिंग वीडियोस बनाते हैं, आपके कमेंट्स मुझे मोटिवेट करते हैं, तो अपने कमेंट करना मत भूलिएगा। वीडियो को आगे बढ़ाते हुए देखते हैं कि Option buying करना फायदेमंद रहेगा या Option writing करना। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखें ताकि ऐसी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने दो स्टॉक्स का चयन किया है, एक विप्रो, एक icici bank. दोनों स्टॉक्स को देखेंगे अच्छे से, उसके चार्ट को देखते हैं, देखते हैं कि हमें Option buying करके पैसा ज्यादा बना होता है या Option writing करके। दोस्तों, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि विप्रो और icici bank टॉप गेनर्स में से थे और दोनों ही दोनों चार परसेंट से ज्यादा बढ़े शुक्रवार के ट्रेड में। अब यहाँ पे जो विप्रो की छलांग तीन सौ अट्ठाईस रुपए से लेकर तीन सौ पचहत्तर रुपए, थ्री ट्वेंटी एट से थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज तक विप्रो भागा। एक लॉट को परचेज करने के लिए दोस्तों आज की रेट में डेढ़ लाख, दो लाख, ढाई लाख रुपए चाहिए होते हैं, क्योंकि एनएसई ने, सेबी ने मार्जिन बढ़ा के रखे होते हैं। दोस्तों, Option buying करने हम क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि कम पैसे में ज्यादा प्रॉफिट कमाने का मौका मिलेगा। रिस्क रिवार्ड रेशियो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। हमारी रिस्क ट्रेड ले लेते हैं, बट हमको अक्सर ये नहीं मालूम होता कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस को खरीदना चाहिए, कौन सी स्ट्राइक प्राइस को बेचना चाहिए। दोस्तों, ये सब मैं अपनी क्लासेस में सिखाता हूँ। ऑप्शन analysis बारीकी से सिखाई जाती है, चार्ट analysis बारीकी से सिखाया जाता है। अगर आपको सीखना है तो क्लासेस बहुत जल्दी ऑन होने वाली है, जिसकी डिटेल्स हम यूट्यूब पर जरूर डाल देंगे, तो उस पर नजर बना के रखिएगा। अभी फिलहाल देखते हैं कि icici bank या विप्रो में अगर हमने Option buying की होती तो क्या होता और ऑप्शन सेलिंग की होती तो क्या होता। उसके लिए मैंने दो स्ट्राइक प्राइसेस का चयन किया है। विप्रो के लिए मैंने चूज किया है तीन सौ पच्चीस रुपए की कॉल प्राइस और तीन सौ पच्चीस रुपए की पुट प्राइस। कॉल ऑप्शन भी तीन सौ पच्चीस का लिया है, पुट ऑप्शन भी तीन सौ पच्चीस का लिया है। वहीं मैंने icici bank के लिए तीन सौ सत्तर की स्ट्राइक प्राइस को चूज किया है समझाने के लिए। दोस्तों, ये वीडियो एजुकेशन और लर्निंग पर्पस के लिए, तो प्लीज ध्यान से देखिएगा, पूरा देखिएगा, ताकि आप समझ पाए, डिसीजन ले पाए कि आपको क्या करना है। अब चार्ट पे लेके चलता हूं icici bank और विप्रो के पे। सबसे पहले icici bank का चार्ट देखते हैं। दोस्तों, icici bank का चार्ट आप देख रहे हैं तीन सौ सत्तर रुपए के आसपास में, three seventy six, three seventy eight के आसपास में इसको एक ब्रेकआउट मिला है कंसोलिडेशन होने के बाद में, और ये ब्रेकआउट चार सौ पांच रुपए तक स्टॉक को लेके गया। वहीं ये जो टाइम, टाइम को नोट कीजिएगा दोस्तों, बहुत यूनिक मेथड आपको बता रहा हूँ। टाइम देखिए, जैसे सपोज हम छह अक्टूबर की बात करें, सवा ग्यारह बजे के आसपास एक कंसोलिडेशन पीरियड स्टार्ट हुआ। ये कंसोलिडेशन का जो ब्रेकआउट हुआ वो छह अक्टूबर को दो बजे खत्म हुआ। दो बजे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया वही three seventy seven, three eighty eight के आसपास घूमते हुए। अब यहाँ पे 370 की कॉल ऑप्शन ने कैसे बिहेव किया और 370 की पुट ऑप्शन ने कैसे बिहेव किया वो देखते हैं। दोस्तों ये वही टाइम जोन है जहां पे कंसोलिडेशन कर रहा था icici bank, वहीं पे उसकी कॉल ऑप्शन भी कंसोलिडेट कर रही थी। देखिए बड़ा यूनिक तरीका बता रहा हूं, लोग चार्ट को देख के ऑप्शंस को ट्रेड कभी नहीं करते, मैं चार्ट भी देखता हूं दोस्तों। यहाँ पे 370 की जो कॉल ऑप्शन थी वो 17 रुपए के आसपास ट्रेड कर रही थी बहुत देर तक। आप ये इस जोन को देख सकते हैं, बहुत देर तक 370 की कॉल 17 रुपए के आसपास थी और यहां से जब icici bank ने ब्रेकआउट दिया 405 रुपए तक का, वहीं 17 रुपए की जो कॉल प्राइस है वो बढ़ के उनतालीस रुपए हो गई, थर्टी नाइन रुपीज। तीन सौ सत्तर की कॉल ऑप्शन सत्रह रुपए से बढ़ के उनतालीस रुपए हुई। प्रॉफिट देखिए दोस्तों, सत्रह का माल उनतालीस रुपए बिका, बहुत जबरदस्त है। एक्सेल शीट में इसकी कैलकुलेशन करके रखी है, उसको देखेंगे कितना प्रॉफिट हुआ, क्या रिटर्न्स आई, वो देखने की कोशिश करेंगे। पर पहले देखते हैं कितना प्रॉफिट कहाँ है। सत्रह का माल उनतालीस बिका, कितना प्रॉफिट हुआ दोस्तों। कॉल परचेज करके हमने बाईस पॉइंट्स कमाए हैं, टोटल बाईस पॉइंट्स। वहीं अगर तीन सौ सत्तर की पुट को राइट किया होता, जो पुट राइटिंग करने के दीवाने लोग हैं वो उनको क्या मिला होता। तीन सौ सत्तर की पुट को जब हमने बेचा दस रुपए के आसपास में, काफी देर की कंसोलिडेशन के पास में, उसी टाइम पे जब हमने ये डिसाइड किया कि हम तीन सौ सत्तर की कॉल परचेज करने वाले हैं, तो हम ये डिसीजन भी ले सकते थे कि हम तीन सौ सत्तर की पुट बेचने वाले हैं, क्योंकि कॉल खरीदना भी तेजी होती है और पुट को बेचना भी तेजी होती है। तो यहाँ पे दस रुपए का जो पुट प्राइस था वो गिर के तीन रुपए अस्सी पैसे तक आया। दोस्तों ये हमें, हमने यहाँ पे कमाए छह रुपए के आसपास में, तो वहां हमने कमाए बाईस पॉइंट, यहाँ पे हमने कमाए छह पॉइंट। अगला एग्जाम्पल देखते हैं विप्रो का। दोस्तों आप चार्ट पे देख सकते हैं कि विप्रो ने तीन सौ अट्ठाईस रुपए के आसपास का ब्रेकआउट दिया और स्टॉक जाके पहुंच गया तीन सौ पचहत्तर रुपए के आसपास में। ये ब्रेकआउट हमें मिला सात अक्टूबर को पौने एक बजे, एक पैंतालीस पे। सात अक्टूबर पौने एक, टाइम याद रखिएगा दोस्तों, हम कॉल के चार्ट पे चल रहे हैं और फिर उसके बाद चलेंगे पुट के चार्ट पे। दोस्तों ये वही समय जहां विप्रो एक ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा था तीन सौ अट्ठाईस के आसपास में, वहीं मैंने यहाँ पे तीन सौ पच्चीस की कॉल ऑप्शन और तीन सौ पच्चीस की पुट ऑप्शन को चूज किया है सीखने के लिए, समझने के लिए। तीन सौ पच्चीस की जो कॉल ऑप्शन थी वो चल रही थी सोलह रुपए, साढ़े सोलह रुपए के आसपास, सिक्सटीन रुपीज के आसपास। ये यहाँ पे कंसोलिडेशन करने के बाद इसने हाई लगाया फिफ्टी रुपीज एटी पैसे का, क्या जबरदस्त रिटर्न है दोस्तों। वहीं पे जो इसकी पुट थी वो एग्जैक्टली उस टाइम पे थर्टीन फोर्टीन रुपीज के आसपास चल रही थी और वहां से वो गिर के रह गई थ्री रुपीज, मतलब यहाँ पे हमने दस पॉइंट कमाए। चलिए अब एक्सेल शीट पे लेके चलता हूँ जहां मैंने कैलकुलेशन करके रखी है आपके लिए। दोस्तों एक्सेल शीट आपके सामने है, देखिए यहाँ मैंने प्राइसेस लिख दिए हैं, थोड़ा फॉर्मूला डाल दिया है, प्लस माइनस आप कर सकते हैं। एक्सेल को चलाना बहुत ही आसान है। विप्रो का जो लॉट साइज है बत्तीस सौ शेयर का है, icici bank का लॉट साइज तेरह सौ पचहत्तर शेयर का है। वहीं हमने जो तीन सौ पच्चीस की कॉल परचेज की थी और तीन सौ पच्चीस की ही पुट को राइट किया विप्रो के लिए। कॉल को परचेज करके हमें पॉइंट्स मिले थर्टी फोर पॉइंट्स, सोलह रुपए का माल बिका हमें पचास रुपए, मतलब एक लाख नौ हजार सात सौ साठ रुपए हमने कमाए, मोर देन वन लाख रुपीज। और यहाँ पे पुट को हमने राइट किया होता तो हमने कमाए होते बत्तीस हजार रुपए। तो आप कहेंगे बत्तीस हजार रुपए कम थोड़ी ना है। जी हाँ, बत्तीस हजार रुपए कमाने के लिए आपने इन्वेस्टमेंट कितनी की? बत्तीस हजार रुपए कमाने के लिए आपका जो रिस्क रिवार्ड रेशो था बहुत ही ज्यादा हाई था, रिस्क बहुत हाई था, रिवार्ड कम था। जब आप ऑप्शंस को राइट करते हैं तो आपको फ्यूचर का पूरा मार्जिन उसमें देना पड़ता है, तो मोटा मोटा डेढ़ से दो लाख रुपए आपको लगे होंगे बत्तीस हजार रुपए कमाने के लिए। वहीं आपको एक लाख रुपए कमाने के लिए आपको क्या लगा, खाली आपने प्रीमियम दिया है जो ऑप्शंस को बाइंग करने के लिए। प्रीमियम कितना है, सोलह रुपए की आपकी इन्वेस्टमेंट है दोस्तों। दोस्तों वहीं fifty two thousand eight hundred rupees आपके लगे, पचास हजार रुपए आपने लगाए और एक लाख रुपए कमाए, पैसा डबल हो गया। दोस्तों आप बताइए रिटर्न्स कहां ज्यादा आई? आपने एक कॉल को बाय किया सेम टाइम पे और उसी टाइम पे उसकी पुट को राइट किया, आपकी रिटर्न्स कॉल को बाय करने में ज्यादा आई। वहीं icici bank की कॉल ऑप्शन जो आपने परचेज की वहां पे तेईस हजार रुपए आपने लगाए और आपका प्रॉफिट हुआ तीस हजार रुपए का, मतलब आपका जितनी कैपिटल लगी उससे ज्यादा का प्रॉफिट। यहां भी पैसा आपका डबल हुआ। जी हाँ, ऑप्शंस को बाय करने में पैसा डबल हो रहा है। वहीं उसी टाइम पे सेम स्ट्राइक प्राइस की पुट को जब मैं राइट कर रहा हूं तो मेरा इन्वेस्टमेंट तो डेढ़ से दो लाख रुपए के आसपास का है, मुझे रिवार्ड क्या मिल रहा है? रिवार्ड मुझे मिल रहा है खाली बारह हजार रुपए का। मतलब मैं डेढ़ लाख लगा के बारह हजार कमाऊं या तेईस हजार लगा के उल्टा तीस हजार कमाऊं, मतलब आपको पैसा डबल करना है या आपको एक दो तीन चार परसेंट की रिटर्न निकालनी है। दोस्तों Option writing के मैं अगेंस्ट नहीं हूं, पर मैं Option buying का फेवर करता हूं। ये मेरा स्टाइल है, मुझे Option buying पसंद है क्योंकि अगर आपको Option buying करनी आ जाए, टाइम करना है, लोग कहते हैं मार्केट को टाइम नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? अगर आप ऑप्शन चेन एनालिसिस करना जानते हैं, अगर आप चार्ट को ठीक से टाइम करना जानते हैं, चार्ट को ठीक से पढ़ना जानते हैं, आपको आपके टाइम फ्रेम्स पता है, आपको ये समझ में आया था कौन से इंडिकेटर का कब इस्तेमाल करना है, उसको ऑप्शन चेन के साथ कैसे कंफर्म करना है, ऑप्शन चेन का इस्तेमाल कैसे करना है, डेटा को कैसे स्टडी करना है, तो आप कभी भी Option buying में धोखा नहीं खा सकते। शर्त है कि आपको सीखना होगा। खुद सीख सकते हैं तो कमाल है दोस्तों, हर इंसान में काबिलियत होती है सीखने की, आप सीखिए। मैं हमेशा से कहता हूँ सीखिए, जिस मर्जी से सीखना है सीखिए। आप हमसे सीखना चाहते हैं, क्लासेस बहुत ही जल्दी आपके शहर में होंगी, डिटेल्स आपको जरूर मिलेंगी। आप दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट करके अपनी डिटेल्स पता कर सकते हैं। दोस्तों अगले महीने हम दिल्ली और मुंबई की क्लास करने वाले हैं, जिसका शेड्यूल बहुत ही जल्दी यूट्यूब और सोशल मीडिया पे अपलोड कर दिया जाएगा। आप नजर बनाए रखें उस शेड्यूल के लिए। तब तक के लिए प्रैक्टिस कीजिए, स्टडी कीजिए, गलत ट्रेड करने से बचिए। No trade is also a trade. अगर आपको ट्रेड नहीं करना आता है तो अपने पैसे को बचाइए, सेव कीजिए, बेवजह की एरर ट्रेडिंग करनी बंद कर दीजिए। options trading में बहुत पैसा है, बट सही तरीके से ट्रेड करने में पैसा है। दोस्तों कंटेंट अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें कि कौन सा अगला टॉपिक हो वीडियो का, और पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।